आज के वीडियो में हम जानने वाले है कि दी नाम वाले व्यक्तियों का सबाव केसा होता है उनकी लव लाइप और उनके भुविश्य में होने वाली घटनाओ का आज हम इस वीडियो में एनलेसिस करने वाले है लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चानल पर नए है तो आज ही हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो चलिए शुरू करते है इस वीडियो को दी नाम वाले व्यक्तियों का सबाव कैसा होता है जिन लोगों का नामडी से शुरू होता है वे लोग काफी महनती होते हैं यह अपना काम पूरे विश्वास के साथ करते हैं और अंतिम समय तक सपलता प्राप्त करने का पूरा प्रयास करते हैं यह लोग बाते करने में इतने माहिर होते हैं कि अपनी बातों के जादू से हर कि किसी को अपना बना लेते हैं वैसे तो ये शांथ रहते हैं लेकिन अगर इने कोई गलत बात बोल दे तो ये उस बात का जवब देने से भी नहीं चुकते इनकी बरदाश करनी की शम्यता भोछी आधिक होती है ये लोग अपनी बातों को गुपत रखते हैं इन्हें अपनी ब ताफी उखलब दिया हासिल करते हैं साथ ही मान सम्मन भी पाते हैं ये लोग हमेशा अपने मन की करते हैं इनका दिल भूत ही नाजुक होता है ये लोग दूसरों की मदद के लिए हमेशा तयार खड़े रहते हैं जिन लोगों का नाम डी अक्षर से शुरू होता है वे कठिन परिश्रम करने वाले होते हैं ये लोग बहुत ही वेवस्तित जीवन जीना पसंद करते हैं लोग के मामले में डी अक्षर वाले लोग केसे होते हैं डियक्षरत के नाम वारे लोग सबी के प्रिया होते है ये लाइप में जितना प्यार अपने partner से चाहते है उससे कही जादा प्यार इने नसिब में होता है ये लोग जिसे प्यार करते है उसे पाने की हर मुंकिन कोशिश करते है अपने रिष्टे को ये पूरे दिल से और इमनदारी के साथ निबाते हैं अपने पार्टनर पर ये जरूस से ज़ादा प्यार निचावर करते हैं इनकी लव लाइफ बड़ी ही धीरे गती से आगे बढ़ती है ये बहुत ही पुदार किसम के होते हैं और अपनी रोमेंटिक लाइफ को लेकर ये बहुत ही सज़िदा होते हैं अगर इनकी लाइफ में कोई भी शक्स आता है तो ये उसके लिए बहुत ही प्याशिनेट होते हैं और उसकी बहुत ही केर करते हैं दी नाम वाले व्यक्ति धन के मामले में कैसे होते हैं धन के मामले में डियक्षर वाले लोगों पर मालक्षमी की कुरूपा हमेशा बनी रहती है यह लोग धनवान होने के साथ ही बहुत आदिक बुद्धिमान भी होते है यह जीवन में बहुत ही स्ट्रगल करते है और अपनी इस मेनत के चलते काम्याभी पाते है अपना लक्षप्राप्त करने के लिए ये आकरी दम तक कोशिश करते हैं मेहनस से ये लोग समझोता कभी नहीं करते इन्हें अपना काम सोयम करना अच्छा लगता है ये लोग अपने काम को लेकर पूरी तरह से समर्पित होते हैं और किसी भी तरग कास कोई समझोता नहीं करते अपनी इस जजबे से ये लाइफ में सब कुछ हासिल करने में काम्याब रहते हैं डी नाम वाले व्यक्तियों का करियर कैसा होता है करियर में ये लोग बहुत ही अधिक सपल होते हैं हर काम में अपनी क्रियेटिविटी के साथ ये सपलता प्राप्त करते हैं एक बार यह लोग अगर कुछ करने की ठान लेते हैं तो उस काम को पूरा करके ही मानते हैं इस अक्षर के नाम वाले लोग IT, Software, Education, Art, Computer, Operator और मीडिया के शेत्र में अच्छा प्रदर्शन करते हुए दिखाई देते हैं ये लोग अपने करियर में सपलता और Growth अपनी Creativity और Mind से प्राप्त करते हैं डी नाम वाले व्यक्तियों का 2020 का राशिफर राशिफल के अनुसार साल 2020 करियर के लियास से काफी अच्छा साबित होंगा इस बात की प्रबल संबवना है कि इस वर्ष आपको अपनी मेहनत का प्रिणाम आवेश्र मिलेंगा इसलिए अपनी कोशिश जारी रखे और आगे बढ़ते रहे फरवरी से मार्च और नवंबर से डिसंबर का समय आपके करियर के लिए बहत महतो कुर्ना साबित होने की संबवना है साथ ही आपको नोकरी या व्योसाई में शुप समाचार की प्राप्ती हो सकती है नोकरी कर रहे लोगों के लिए धन लाब होने की संबवना है इस साल नोकरी और बिजनेस कर रहे लोगों के लिए सबसे जरूरी सला यह है कि किसी भी तरह के विवाद में ना पड़े कोशिश करे कि सबीव समस्यों को बात्चित के जरीए हल करे तभी कोई निरने ले डी नाम वाले विक्षियों की लव लाइफ साल 2020 प्रेम से जुड़े लोगों के लिए यादगार रहने वाला है क्योंकि इस साल आप अपने प्रिष्टे को एक नई मजबुती देंगे और आपका रिष्टा पहले की अपेक्षा से और मजबुत होंगा आप दोनों के बीच आपसी विश्वास बढ़ेंगा इस दोरन आप अपने पार्टनर की भावनाओं को समझेंगे और उनके विचारों को महतो देंगे यह साल वेवाहिक जीवन में परिस्थितिया आपके अनुपुल रहेंगी इस साल किसी भी तरह की गलत फेमी से बचे और अपने जीवन साती के साथ सभी मामलों को बात्ची से सुल जाए डी नाम वाले व्यक्तियों की आर्थिक स्थिति भुविशफल दोवजब इसके आनुसार डी नाम वाले व्यक्तियों के लिए यह साल आर्थिक मामलों के लिए बहत शांदार रहने वाला है इनके साथ अच्छे योग मार्च, एप्रिल और में के महिने में बन रहे हैं इस साल आपको कई माध्यमों के जरीए धन लाव होने की संबवना है और आर्थिक स्थिती मजबुत होने से आपकी सामाजिक प्रतिष्ट्या में बड़तरी होंगी आर्थिक मामलों से जोड़े मुसलों पर बिना सो समझ कर कोई कदम ना उठाए समझदारी के साथ काम देने की जरूरत है साल के मद्दे में खर्च थोड़े बढ़ सकते है लेकिन चिंता ना करे क्योंकि खर्च बढ़ने के साथ साथ आए भी बढ़ेंगी इस समय शेर बाजर में पेसे लगाने को लेकर लापरवाही नाक बरते फिर कुछ समय के बाद परिस्तितिया फिर आपके अनुकुल हो जाएंगी कुल मिलाकर साल 2020 दीनाम वरे लोगों के लिए आर्थिक रूप से अच्छा सावित होने वाला है शिक्षा राशिफल 2020 के अनुसार यह साल शात्रों के लिए कई शूप संकेत लेकर आने वाला है खास करके वे शात्र जो शिक्षा के शेत्र में कुछ नया करने और सीखने की इच्चा रखते है उन्हें इस वर्ष अपने प्रेयासों में काम्याभी मिल सकती है इस वर्ष आप अपने पढ़ाई को लेकर आधिक गंबिर रहेंगे और कटिन परिश्रम से अपने लक्षों को पाने की पूरी कोशिश करेंगे साल का मध्य भाग शात्रा के लिए शांदर परिणाम वाला साबित हो सकता है इस समय आपको कोई शुर्प समचा प्राप्त होने की संबावना है ऐसे जाद तक जो IT सेक्टर में सीविल सर्विसेज, इंजिनेरिंग, मेडिकार या फिर मैनेजमेंट जैसी फिल में जाना चाते है उन्हें इस अगधी में कोई बड़ी सपलता मिल सकती है इकजाम के दिनों में जादा तनाव मुक्तर रहे कर यदि आप पुरा ध्यान अपनी पड़ाई पर लगाएंगे तो आपको सपलता मिल सकती है जो चातर उच्च शिशा के लिए विदेश जाने का मन बना रहे है उन्हें इस साल अच्छे संस्तान में प्रविश मिलने की संभावना है दीनाव वाले वेक्तियों का स्वास्तियों राशी फल 2020 के अनुसर स्वास्तिक की दुरुष्टी से ये साल आपके लिए शुप रहेंगा और अधिक भेतर स्वास्त पाने के लिए और स्वास्ते संबंदिक समस्यास से बचने के लिए नेमित रूप से योग और एक्सेसाइज करे और खास तोर पर बदलते मौसम में खुद का अधिक ख्यार रखे तो ये वीडियों को कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताए और ऐसे ही नाम के अनुसर भविश्य जानने के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुले